एक उम्र के बाद लगभग हर किसी के बाल पतले हो जाते हैं, बाल झड़ते हैं, लेकिन आजकल तो बहुत ही कम उम्र में ही बाल पतले हो रहे हैं। लेडीज़ में जो प्रॉब्लम दिखता है उसमें सबसे पहला प्रॉब्लम है फीमेल पैटर्न बॉल्डनेस। आपका जो स्कैल्प है, आपके स्कैल्प में स्पेशली फ्रंट पोर्शन आपके स्कैल्प में वो पतला होता रहता है। तो आप इस तरीके से पॉनीटेल नहीं बांध पाते हो जिस तरीके से मैंने बांधा है बालों को उल्टा करके, क्योंकि यहाँ पे पतला होता है और स्कैल्प में स्पेशली राइट साइड पे किसी का किसी का लेफ्ट साइड में बाल बहुत ही पतले रहते हैं। बहुत सारा रेमेडीज़ लगाने के बाद भी वो ठीक नहीं होता है। कुछ लोगों के साथ ये भी प्रॉब्लम होता है, बेबी हेयर तो निकलते हैं लेकिन वो रहते नहीं हैं। स्कैल्प में बेबी हेयर निकल आए, कुछ दिनों बाद वो फिर से वहाँ से झड़ जाते हैं और आपका स्कैल्प पतला हो जाता है। हेयर लाइन ठीक करना लड़कियों के लिए एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क है, मतलब बहुत सारी चीज़ें लगाते हैं लेकिन हेयर लाइन ठीक नहीं होता है, तो मन चाहा हेयर स्टाइल भी नहीं कर पाते हैं। आज के वीडियो में ऐसा एक home remedy, एक DIY remedy के बारे में बताने वाली हूँ जिसको इस्तेमाल करके आप अपने स्कैल्प में हेयर लाइन को ठीक कर सकते हैं, मतलब बेबी हेयर ग्रो होगा। बस एक महीने में ही आपको अच्छा रिजल्ट दिखेगा। आइए शुरू करते हैं आज का और एक hair care का video. Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम है रूपा। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो तो नमस्ते, वेलकम टू माय चैनल. मेरा नाम है रूपा, स्वागत है आप लोगों का। यहाँ पे मैं skin care, hair care, makeup और प्रोडक्ट रिव्यूज़ के बहुत सारे videos अपलोड करती हूँ। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे है सब्सक्राइब बटन, उसको प्रेस करके आप इस चैनल के सब्सक्राइबर बन सकते हो। तो गाइज, जिन आप में से जो मेरे पुराने व्यूअर्स हैं उनको पता है कि मेरा भी हेयर लाइन सही नहीं था। मेरे स्कैल्प में स्पेशली लेफ्ट साइड पे बाल बहुत ही पतले होते थे और एक प्रॉब्लम मुझे होता था कि बेबी हेयर निकल आते थे, कुछ दिनों बाद वो झड़ जाते थे, झड़ के लेफ्ट साइड फिर से पतला हो जाता था। तो उससे मैंने धीरे धीरे रिकवर किया है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स मैंने लगाए हैं अपने बालों में, बहुत सारा DIY भी ट्राई किया है। सारे videos मेरे चैनल पे है। अगर आप अपने बालों को सही करना चाहते हो, थोड़ा सा वॉल्यूम लाना चाहते हो, बालों को थिक बनाना चाहते हो, अनगिनत रेमेडीज़ है मेरे चैनल पे, उनको चेकआउट कर सकते हो। आज उसमें और एक एडिशन है, इसको भी आप ट्राई कर सकते हो। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं जिनके स्कैल्प में बाल एकदम नहीं है, बहुत ही पतले बाल है, उनके स्कैल्प में भी आप इस रेमेडी को लगा सकते हो। इसको बस आपको हफ्ते में एक बार करके लगाना है। जिस दिन आप शैम्पू कर रहे हो, शैम्पू करने से एक घंटा पहले और एक घंटा रखिए, उसके बाद आप उसको शैम्पू कर दीजिए। ऑयली बालों में भी लगा सकते हो, शैम्पू किए हुए बालों में भी लगा सकते हो। ऐसा कोई पाबंदी नहीं है कि आपको शैम्पू किए हुए बालों में लगाना है, ऑयली बालों में नहीं लगाना है।
तो गाइस अभी चलिए देखते हैं इस रेमेडी को तैयार करने के लिए आपको कौन-कौन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। यहाँ पे मैं जितने सारे इंग्रेडिएंट्स आज ले रही हूँ सारे के सारे ही फ्रेश इंग्रेडिएंट्स है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप ड्राई पाउडर ख़रीद कर भी उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। वो मैं आगे बताऊँगी आप उनको कैसे इस्तेमाल करेंगे।
तो फ्रेश इंग्रेडिएंट्स में मैं यहाँ पे ले रही हूँ कुछ फ्रेश गुड़हल के पत्ते। ये लाल गुड़हल के पत्ते हैं, लेकिन आप ऑप्शनल है, आप और भी जो कलर्स हैं आपके पास अवेलेबल, अगर आपके घर में प्लांट है तो, तो उसका पत्ता भी आप ले सकते हो। अब इसके साथ मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ कुछ फ्रेश गुड़हल के कलियाँ, जिनको हम बर्ड्स कहते हैं, जो अभी तक खिले नहीं हैं। लगभग पाँच छः ले लीजिए अगर आपके मिड लेंथ हेयर है तो। तो कलियों के साथ गुड़हल के पत्ते को लेने के बाद इसके साथ मैं और एक इंग्रेडिएंट यहाँ पे लेने वाली हूँ, वो है करी पत्ता। तो मैंने उसको भी फ्रेश लिया है। एक करी पत्ते का स्टिक काफ़ी रहेगा अगर आपका, आपके बालों का लेंथ मीडियम है तो। अब इसके साथ मैं और एक इंग्रेडिएंट है यहाँ पे ले रही हूँ, ये एक्चुअली ऑप्शनल है, आप चाहे तो ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। वो है एयर ड्राई किया हुआ गुड़हल के फूल। एक्चुअली में ये जो फूल है ये एक दिन मैंने एयर ड्राई करके रखा था, तो उसके बाद मैंने इनको लिया है, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। अब इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से धोकर इसका पेस्ट तैयार करना है। जैसा कि मैं अपने पुराने videos में भी बताती गई हूँ कि जब आप कोई भी फ्रेश इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर एक पैक तैयार करेंगे उसमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो क्या होगा, जो ओरिजिनल जो उसका जो इफ़ेक्ट है ना वो उतना अच्छा तगड़ा नहीं होता है। तो इसको आपको सिलबट्टे में पीसना है क्योंकि मिक्सी में ये अच्छे तरीके से पीसेगा नहीं, बहुत ही स्टिकी है ये जो गुड़हल का पत्ता है, गुड़हल का फूल है, तो अच्छे तरीके से पीसेगा नहीं, तो इसलिए आप सिलबट्टे का इस्तेमाल करें। अब बारी आती है उन उनके बारे में बताने की जिनके पास ये फ्रेश इंग्रेडिएंट्स नहीं है, तो इनका पाउडर आप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन इस्तेमाल करने का तरीका थोड़ा सा अलग है। पाउडर को लेने के बाद इसको रात भर आपको थोड़े से पानी में डालकर भिगो कर रख देना है, ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। भिगोने के बाद अगले दिन आपको इसका इस्तेमाल करना है। संग संग पानी में ये जो पाउडर है इसको डालकर संग संग आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। और अगर आप पाउडर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके साथ आपको थोड़ा सा दही लेना पड़ेगा। पेस्ट को तैयार करने के बाद इसके साथ आपको मिलाना है दो ड्रॉप रोजमेरी एसेंशियल ऑयल के, या फिर जो भी एसेंशियल ऑयल है उसका दो ड्रॉप मिला दीजिए। और अगर नहीं है तो आप इसके साथ आधा छोटा चम्मच कैस्टर ऑयल मिक्स कर लीजिए। मिक्स करके आपके सिर्फ सर पे लगाना है, बालों में लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये काफ़ी स्टिकी पेस्ट है। अगर आप इसको पूरे सर पे लगाने के बाद बालों में लगाओगे तो जब आप इसको वॉश करोगे ना, वॉश करने के बाद कंघी करने करते जाओगे तो बहुत बाल झड़ सकते हैं, उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
उसके बाद अगर आप कंघी करोगे हो सकता है आपके ज़्यादा बाल झड़ गए, तो इसलिए इसमें थोड़ा सा आपको केयरफुल रहना पड़ेगा। इस तरीके से लगाना होगा कि आप आसानी से इसको निकाल पाओ। तो ये दोनों प्रोसेस है, दोनों प्रोसेस से आप अपने स्कैल्प में इस रेमेडी को अप्लाई कर सकते हो। इसको आप तीन महीना लगाओगे तो तीन महीने बाद ही आपको रिजल्ट दिखेगा। एक हफ्ता दो हफ्ता में आपको कोई भी इम्प्रूवमेंट अपने बालों में नहीं दिखने वाला है। तो इसको ट्राई कीजिए गाइस, ट्राई करके अपने स्कैल्प में से फीमेल पैटर्न बॉल्डनेस या फिर फर्स्ट स्टेज एलोपेशिया का प्रॉब्लम दूर करिए। अगर आपके पास भृंगराज का पत्ता है उसका भी थोड़ा सा रस इसके साथ ऐड कर सकते हो। This is one of the amazing remedy जो आज भी मैं अपने स्कैल्प में इस्तेमाल करती हूँ हफ्ते में एक बार करके, क्योंकि मैं जितने भी सारे प्रोडक्ट्स को रिव्यू कर डालूँ, जितने भी शैम्पूज बदलूँ रिव्यू करने के लिए, कैस्टर ऑयल मैं आज भी इस्तेमाल करती हूँ। ट्राई कीजिए गाइस, ट्राई करके अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। See you next time, bye.